हेलो गाइस, इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे light reaction के बारे में। क्लास इलेवेंथ के अंदर जो photosynthesis चैप्टर है, हाईली कंसेप्चुअल चैप्टर जिसके अंदर बहुत ज़्यादा समझ डेवलप करने की ज़रूरत होती है, तभी इसके क्वेश्चन हो पाते हैं, नहीं तो नहीं हो पाते। तो light reaction और dark reaction, basically photosynthesis chapter को अगर मैं दो हिस्सों में बांटना चाहूँ तो इन दो हिस्सों में बांट सकता हूँ, जिनमें से हम पढ़ेंगे पहले light reaction, और हो सकता है कि इस टॉपिक के दो पार्ट जो है आपको वीडियो में मिले, और क्योंकि एक में हम देखेंगे साइक्लिक फोटोफॉस्फोरिलेशन और एक में देखेंगे नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोरिलेशन। तो चलिए शुरू करते हैं थोड़ी बहुत बेसिक बातें। तो light reaction जो होती है वो क्या होती है भाई? light reaction बेसिकली है कि हम, हम नहीं प्लांट लाइट का यूज कर कर, लाइट एनर्जी को यूज कर कर क्या बनाए, केमिकल कंपाउंड्स बनाए, और इन केमिकल कंपाउंड्स में क्या हो, एनर्जी हो। एग्जाम्पल के तौर पे ATP और NADPH, ये दो कंपाउंड हमें यहाँ पे देखने को मिलते हैं। तो पहले थोड़ा सा बेसिक देख लेते हैं एक बार। मान लीजिए ये हमारे पास प्लांट है, इसमें ये पत्ती, ये पत्ती जो है, ये वाटर जो है जमीन से रूट के थ्रू इसके पास पहुंचेगा, oxygen यहाँ से बाहर निकलेगा, CO2 ये अंदर लेती है। इस CO2 और H2O का ये फॉर्मेशन करने में यूज करती है ग्लूकोज। ग्लूकोज जो है वो सुक्रोज में कन्वर्ट होता है, और सुक्रोज में कन्वर्ट होने के बाद में इस सुक्रोज को जो है ट्रांसपोर्ट करती है प्लांट अलग-अलग पार्ट्स में। तो इस पत्ती में एग्जैक्टली photosynthesis कहाँ हो रहा है? तो मेसोफिल सेल में हो रहा है। मेसोफिल सेल में कहाँ हो रहा है? तो chloroplast में हो रहा है। chloroplast कैसा दिखता है? तो कुछ ऐसा दिखता है। chloroplast एक डबल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर है जिसमें आपको ग्रेना वगैरह देखने को मिलेंगे और stroma देखने को मिलेगा। अच्छी तरीके से जो डिवीजन ऑफ लेबर है वो इसके अंदर देखने को मिलता है। मतलब जो ग्रेना वाला पार्ट है, जो मेम्ब्रेन वाला पार्ट है, उसमें होती है light reaction, और जो stroma वाला पार्ट है उसमें होती है dark reaction. So what is dark reaction? Basically dark reaction है भाई CO2 को फिक्स करना, CO2 को ग्लूकोज में कन्वर्ट करना। तो light reaction क्या है? light reaction अभी अभी बताया कि लाइट एनर्जी को किसमें चेंज करना, केमिकल कंपाउंड्स बनाना उस लाइट एनर्जी से, जिन केमिकल कंपाउंड्स के थ्रू एक्चुअल में CO2 जो है वो कन्वर्ट हो गई ग्लूकोज के अंदर। तो ATP और NADPH किससे बने? light reaction से बने। ओके, तो ये कुछ बेसिक डिफरेंस है। तो थोड़ा सा यहाँ पे देख लेते हैं हम कि भाई एग्जैक्टली ये सारा काम होता कैसे है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि लाइट जो है वो ग्रेना के ऊपर गिरी और थोड़ी बहुत रिफ्लेक्ट होती है। अच्छा, रिफ्लेक्ट क्यों होगी भाई? तभी तो कलर समझ में आएगा। ग्रीन कलर अगर सारी ही एब्जॉर्ब कर लेगा तो, तो ब्लैक कलर की नजर आएगा ना chloroplast में। नहीं, ब्लैक कलर नहीं नजर आता, मतलब थोड़ी बहुत लाइट जो है वो रिफ्लेक्ट हो जाती है, और जो ज्यादातर रिफ्लेक्ट होती है वो ग्रीन स्पेक्ट्रम वाली लाइट होती है, मतलब विजिबल जो रेंज है उसमें से ग्रीन वाला जो सेगमेंट है उसकी कुछ हद तक जो लाइट वेव्स हैं वो रिफ्लेक्ट होती है। ठीक है, तो कुछ इस प्रकार से काम चलता है। तो थोड़ा सा बेसिक देखते हैं और हम ये देखते हैं कि एक्चुअल में ये क्या ऐसा हो रहा है जिसकी वजह से ATP और NADPH बनेगा। तो हम मान लीजिए ये ग्रेना है, थोड़ा सा और बेसिक से समझा देता हूं। ये ग्रेना मानो आप ऊपर से देख रहे हो, मैंने इसको यहां से कट किया, अब मैं इसको यहां से देख रहा हूं। यहां से देखने पर मुझे ये ऐसा नजर आ रहा है, अंदर इसके खाली स्पेस है जिसे ल्यूमेन बोलते हैं। ये इसकी मेम्ब्रेन है, जैसे नॉर्मल लिपिड बायलेयर होती है वैसी ये लिपिड बायलेयर इसकी मेम्ब्रेन है। इसको जब मैं जूम करके दिखाऊंगा, इसको जब मैं जूम करके बनाऊं तो वो कुछ ऐसी बनेगी जो कि आपके लिए बहुत समझना जरूरी है। तो ये मैं बना रहा हूं इसकी लिपिड बायलेयर मेम्ब्रेन। ये मेम्ब्रेन खास क्यों है? इस मेम्ब्रेन के पास में है इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम। ये क्या चीज होती है? एक ऐसा सिस्टम जिसके अंदर इलेक्ट्रॉन का ट्रांसपोर्ट चलता है। अब इलेक्ट्रॉन का ट्रांसपोर्ट जो चल रहा है बेसिकली वो कैसे चल रहा है कि यहां पे होते हैं साइटोक्रोम्स। अब ये साइटोक्रोम क्या चीज है? साइटोक्रोम एक्चुअल में कुछ ऐसे कंपाउंड्स होते हैं जो कि प्रोटीन से और मेटल आयन से बनते हैं, प्रोटीन से बनते हैं और मेटल आयन से बनते हैं। इसी इलेक्ट्रॉन सिस्टम ट्रांसपोर्ट सिस्टम का पार्ट क्या है? फोटो सिस्टम पार्ट है। फोटो सिस्टम जो है वो दो, फर्स्ट एंड सेकंड। साथ में इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम में कुछ हमें एक्सेप्टर मॉलिक्यूल भी देखने को मिलेंगे, एक्सेप्टर मॉलिक्यूल। ओके, तो बात करते हैं मेम्ब्रेन। जैसे आप इसको इमेजिन करना चाहो तो ये ऐसे कुछ इमेजिन कर सकते हो। मैं ये बना नहीं रहा, जैसे ये एक लिपिड और ये दूसरा, तो ये लिपिड बायलेयर जैसा कुछ बन गया। तो मैं ये बना इसलिए नहीं रहा ताकि कॉम्प्लेक्स ना हो जाए। तो हमें यहाँ पे क्या देखने को मिलता है? हमें देखने को मिलता है यहाँ पे फोटो सिस्टम। सबसे पहले फोटो सिस्टम सेकंड की बात करेंगे। फोटो सिस्टम सेकंड, यहां पे हमें एक मॉलिक्यूल देखने को मिलता है फियोफाइटिन, प्लास्टोक्विनोन। ओके, यहां पे हमें एक कॉम्प्लेक्स देखने को मिलता है जिस कॉम्प्लेक्स का नाम है cytochrome B six and cytochrome F. तो साइटोक्रोम बी सिक्स एफ भी इसे बोला जा सकता है। अगर मैं वैसे आपको बताऊं तो ये ल्यूमेन वाला हिस्सा है और ये स्ट्रोमा वाला हिस्सा है, है ना। जैसे मैंने कौन से पार्ट को इसको किया तो ये ल्यूमेन मैंने अंदर की तरफ बनाया है, ये स्ट्रोमा ये यहाँ पे है। ओके, तो कुछ इस हिसाब से हम डायग्राम देखेंगे। यहाँ पे एक और कॉम्प्लेक्स होता है जिसका नाम है प्लास्टोसाइनिन, शॉर्ट फॉर्म है पीसी, प्लास्टोसाइनिन। ओके, और यहां पे हमें देखने को मिलेगा फोटोसिस्टम फर्स्ट। ये फोटोसिस्टम फर्स्ट जो है इसके पास में इसका एक्सेप्टर मॉलिक्यूल होगा जिसका नाम है F E S. F E S के बाद में आता है एफ ई डी और एफ ई डी के बाद में आता है एफ एन आर। और स्ट्रोमा की तरफ यहां पे एक एंजाइम है जिस एंजाइम का नाम है N A D P positive reductase, reductase. Okay, तो ये क्या है, ट्रांसपोर्ट जो सिस्टम है, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम, उसके अलग-अलग कंपोनेंट्स हैं। ये मिलकर काम करते हैं, इलेक्ट्रॉन को ट्रांसपोर्ट करते हैं। अब हमें क्या देखने को मिल सकता है, हमें ये देखने को मिल सकता है कि इलेक्ट्रॉन जो है वो, अ, जहां से निकले वहां वापस पहुंच जाए। अब इलेक्ट्रॉन कहां से निकलते हैं भाई, देखो जब लाइट पड़ती है, जब ये लाइट पड़ी फोटो सिस्टम्स पे, ये लाइट पड़ी फोटो सिस्टम पे, तो इन फोटो सिस्टम के पास में जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो लाइट एनर्जी की वजह से क्या हो जाते हैं, एक्साइट हो जाते हैं। तो ये इलेक्ट्रॉन यहां से एक्साइट हुए। फियोफाइटिन प्राइमरी एक्सेप्टर होता है, तो दो इलेक्ट्रॉन जो है वो फियोफाइटिन के पास पहुंचे। फियोफाइटिन से इलेक्ट्रॉन पहुंचे प्लास्टोक्विनोन के पास। लेकिन प्लास्टोक्विनोन जब फियोफाइटिन इसको दे रहा था इलेक्ट्रॉन, प्लास्टोक्विनोन ने बोला कि मैं तो hydrogen, अ, ट्रांसपोर्ट करवाता हूं, आप मेरे को hydrogen दो। तो इसने बोला कि आप दो इलेक्ट्रॉन मेरे से ले लो और स्ट्रोमा में काफी सारे प्रोटॉन हैं तो दो प्रोटॉन वहां से ले लो, और क्या बना दो, आप बना दो पी क्यू एच टू। अब ये जो पी क्यू एच टू है इसका नाम है प्लास्टोक्विनोल। तो पी क्यू एच टू, अकेला पी क्यू क्या था, plastoquinone. P Q H two क्या है, Plastoquinol, very important. Plastoquinol जो है वो इलेक्ट्रॉन पास करता है साइटोक्रोम बी सिक्स एफ, ये इलेक्ट्रॉन ही लेगा और जो दो प्रोटॉन इसने लिए थे वो प्रोटॉन जो है वो यहाँ पे ल्यूमेन के अंदर छोड़ देता है। अब साइटोक्रोम बी सिक्स एफ जो है इन इलेक्ट्रॉन्स की वजह से यहाँ पे इसके पास थोड़ी बहुत एनर्जी आती है, जिसकी वजह से ये ATP के मॉलिक्यूल बना पाता है, कुछ ATP के मॉलिक्यूल। ये जो दो इलेक्ट्रॉन है ये आगे पहुँचते हैं प्लास्टोसाइनिन के पास, और क्योंकि लाइट पी एस वन के पास भी पहुँची होगी तो पी एस वन ने भी अपने दो इलेक्ट्रॉन एक्साइटेड, एक्साइटेशन में किसको दे दिए होंगे, एफ ई एस को दे दिए होंगे। एफ ई एस से ये दो इलेक्ट्रॉन पहुँचे होंगे एफ ई डी के पास, और एफ ई डी से ये पहुँचे होंगे एफ एन आर के पास, और एफ एन आर फाइनली इन दो इलेक्ट्रॉन को देता है एन ए डी पी रिडक्टर्स को। एन ए डी पी रिडक्टेज इसका क्या करता है भाई, यहाँ पे N A D P positive plus दो प्रोटॉन का यूज कर कर बना देता है N A D P H two. तो यहाँ पे सोचने वाली बात है, अच्छा यहाँ पे ये दो इलेक्ट्रॉन जब एक्साइट हुए तो प्लास्टोसाइनिन भी इलेक्ट्रॉन दो इसको दे देगा, क्योंकि प्लास्ट, आ, दोनों पे साइमल्टेनियसली लाइट पड़ी थी photosystem one and photosystem two पे, तो इसने जब इलेक्ट्रॉन दे दिया तो इसके पास में इलेक्ट्रॉन की कमी है, जिसको पूरा कौन कर देगा, प्लास्टोसाइनिन कर देगा। अल्टीमेटली ये इलेक्ट्रॉन किससे आया था, फोटोसिस्टम सेकंड से। अब क्या बस एक ही ये एक ही बार ट्रांसपोर्ट होता है क्या? क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रॉन तो खत्म हो गए। अब भाई इतना कोई इसके पास में ऐसा खान तो है नहीं इलेक्ट्रॉन्स की कि ये लगातार चलते ही रहेंगे, कभी तो खत्म होंगे। तो इलेक्ट्रॉन कंटिन्यूअसली सप्लाई चाहिए, वो सप्लाई कहाँ से आएगी? तो वो सप्लाई एग्जैक्टली आती है, यहाँ पे होता है एक स्पेशलाइज्ड मॉलिक्यूल जिसका नाम है ओ ई सी, फुल फॉर्म है oxygen evolving complex, oxygen evolving complex. ये oxygen इवॉल्विंग कॉम्प्लेक्स लगातार वाटर के मॉलिक्यूल को तोड़ता रहता है, और जब भी ये एक वाटर के मॉलिक्यूल को तोड़ता है तो ये दो इलेक्ट्रॉन जो है वो फोटोसिस्टम सेकंड को ट्रांसपोर्ट करता रहता है। और पीछे क्या बच जाता है, दो प्रोटॉन और हाफ ओ टू। ओके, तो ये दो इलेक्ट्रॉन किसके पास पहुँचे? अब ये ओ ई सी लगातार वाटर को तोड़ता रहेगा, इलेक्ट्रॉन फोटोसिस्टम सेकंड के पास पहुंचाता रहेगा। अल्टीमेटली ये जो है N A D P positive reductase के पास पहुँचते रहेंगे इलेक्ट्रॉन्स, और N A D P H two जो है वो बनता रहेगा। तो इस तरीके से मूवमेंट होती है। अब यहाँ पे इलेक्ट्रॉन जो है जहाँ से निकला अल्टीमेटली उसके पास में दोबारा नहीं पहुँचा, मतलब साइकिल नहीं बनी, कंटिन्यूअसली वाटर तोड़ने की जरूरत पड़ती है। इस तरीके का जो सिस्टम है ये कहलाता है नॉन साइक्लिक, Photo phosphorylation. इस शब्द के पीछे भी एक कंसेप्ट है। नॉन साइक्लिक मतलब साइकिल नहीं बन रही, मतलब इलेक्ट्रॉन जहां से चला वापस उसी के पास नहीं आया, अल्टीमेटली चला फोटो सिस्टम सेकंड से। और अगर वैसे और भी सोचो तो ओईसी से चला दो इलेक्ट्रॉन और अल्टीमेटली किसके पास पहुंचे, NADP पॉजिटिव रिडक्टेज के पास पहुंचे, तो वापस तो नहीं पहुंचे ना ओईसी के पास, तो नॉन साइक्लिक। फोटो मतलब लाइट, phosphorylation मतलब फॉस्फोरस के प्रोडक्ट बनाना। भाई ATP में क्या होता है, फॉस्फोरस का बॉन्ड है। NADP पॉजिटिव में क्या है, फॉस्फोरस का बॉन्ड है, तो फॉस्फोरस के प्रोडक्ट बनाना, तो नॉन साइक्लिक फोटो phosphorylation हम इसे बोलेंगे। ओके, तो बेसिकली इस तरीके से यहाँ पे काम होता है। आप देख सकते हैं थोड़ा सा इलस्ट्रेशन डायग्रामेटिक। भाई इलेक्ट्रॉन के पास एनर्जी आई, इलेक्ट्रॉन के पास एनर्जी किससे आई, फोटोन से आई। What are photons? Photon होते हैं वो bundle of energy, packet of energy जो कि लाइट में प्रेजेंट होते हैं। chlorophyll के मॉलिक्यूल के पास पहुंचे। फोटो सिस्टम किससे बना है, chlorophyll से बना है। एक्साइट हुए, उसके बाद में ये जो है एक्साइटेड स्टेट के बाद यहां पे इसको कौन एक्सेप्ट कर लेता है, प्राइमरी एक्सेप्टर एक्सेप्ट कर लेता है। अगर मैं बात करूं फोटो सिस्टम फर्स्ट की तो उसके लिए प्राइमरी एक्सेप्टर है FES, और मैं बात करूं फोटो सिस्टम सेकंड की तो उसके लिए प्राइमरी एक्सेप्टर है फियोफाइटिन। ओके, जिसे हम पीएच यहां पे लिखते हैं। तो इससे हुआ क्या बेसिकली, मतलब समझ नहीं आया कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है। इलेक्ट्रॉन इधर से उधर दे दिए, हाँ आपने एक तरीके से ये भी तो देख ही लिया कि ATP बन गया और NADPH2 बन गया, लेकिन क्या ये सिर्फ इतना ही है? नहीं, सिर्फ इतनी सी बात नहीं है। एक्चुअल में आप अगर देखोगे तो stroma में प्रोटॉन से, मतलब stroma से प्रोटॉन को ट्रांसपोर्ट किया गया ल्यूमेन में। दूसरा, वाटर टूट रहा है तो यहां पे भी प्रोटॉन बन रहे हैं। तीसरा, NADP रिडक्टेज जो है वो भी लगातार protons का क्या कर रहा है, इन protons का देखो इनका यूज कर रहा है, तो मतलब इनको भी फिक्स कर रहा है। फिक्स करने का मतलब है कि अब इनका यूज नहीं हो सकता, बाहर stroma में नहीं है, इनका इफेक्ट नहीं आएगा। तो ल्यूमेन के अंदर एक चीज जो आपको नोटिस करनी है वो ये है कि कंसंट्रेशन जो है वो H पॉजिटिव आयंस की क्या हो रही है, बढ़ रही है। इसीलिए ल्यूमेन में एसिडिक एनवायरनमेंट होता है as compare to stroma. Sir इससे क्या होगा? इससे होगा ये कि बेसिकली मैं ल्यूमेन की मेम्ब्रेन को फिर से थोड़ा सा सिंपल बताता हूं। भाई ये थैलाकोइड की मेम्ब्रेन को यहाँ पे पूरा सिस्टम है, यहाँ पे फोटो सिस्टम है, यहाँ पे cytochrome b6f, इसी मेम्ब्रेन पे यहाँ पे ATP synthase enzyme भी है जिसके दो कंपोनेंट है, एक है एफ नोट और एक है एफ वन। ल्यूमेन में H पॉजिटिव की कंसंट्रेशन ज्यादा, stroma में H पॉजिटिव की कंसंट्रेशन कम, और ये हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन मूव करेंगे। मूव किसके थ्रू करेंगे? ये जो एंजाइम है ATP synthase जिसे बोल रहा हूं मैं, ओके। जब ये मूव करेंगे तो ये ATP synthase क्या करेगा? ATP का फॉर्मेशन करेगा, ओके। तो इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो में बेसिक टारगेट जो हमने किया है वो किया है भाई फोटोसिस्टम सेकंड को। आप इतना ध्यान रखें कि आइसोलेशन में इस टॉपिक को पढ़ना और याद करना या समझना उतना ही टफ है जितना भाई मैं आपको सीधे ट्वेल्थ में बिठाकर या इलेवेंथ में बिठाकर आपने शुरू से कुछ पढ़ा ही नहीं है और सीधे इलेवेंथ का सिलेबस पढ़ाने लग जाऊं तो वो समझ में आ जाएगा, तो ये भी आइसोलेशन में समझ आ सकता है। आपको ये पूरा चैप्टर इस सीक्वेंस में पढ़ना है कि पहले फोटो सिस्टम आना चाहिए कि फोटो सिस्टम क्या होता है, एसेसरी पिगमेंट क्या होती है, फिर light reaction क्या होती है, नॉन साइक्लिक कैसा होता है, फिर हम पढ़ेंगे साइक्लिक। ओके, तो इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much.